नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे चाइना चाहता है कि वो तेरह हज़ार सैटेलाइट को अंतरिक्ष में लॉन्च करे, वो भी लो अर्थ ऑर्बिट में। क्योंकि रिसेंटली हमने देखा है कि कई ऐसी कंपनियाँ हैं जो प्राइवेट कंपनी हैं, चाहे आपका स्टारलिंक हो गया, अमेज़न हो गया, या फिर वन वेब हो गया, और भी कई ऐसी मेजर और भी कई ऐसी मेजर प्राइवेट कंपनियाँ हैं जो लो अर्थ ऑर्बिट में लगातार सैटेलाइट को लॉन्च करते जा रही है। तो ऐसे में चाइना कैसे पीछे रह जाता? इन सभी को देखते हुए चाइना ने भी डिसाइड किया कि मैं भी एक प्रोजेक्ट के तहत, जिसका नाम है गुआंग प्रोजेक्ट, उसके तहत चाइना में जो ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी है उसको बेहतर करने के ऑब्जेक्टिव के रूप में हमें ये तेरह हज़ार सैटेलाइट को लॉन्च करना चाहिए, जो कि next five to ten year में वो इस तरह का प्रोजेक्ट जो है वो कंप्लीट कर लेगा। क्योंकि चाइना की जो इकोनॉमी है उसके कारण उसका ये कोई बड़ा काम नहीं है उसके लिए। अब लेकिन कंसर्न यहाँ ये निकल के आते हैं कि जिस तरह लगातार जो लो अर्थ ऑर्बिट में जो सैटेलाइट लॉन्च किए जा रहे हैं उसका रीज़न क्या है। यदि हम यहाँ रीज़न जानने की कोशिश करें तो पहला रीज़न जो है लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट में, लो अर्थ ऑर्बिट में सैटेलाइट को इस्टेब्लिश करने का, क्योंकि इसकी जो रेंज है लो अर्थ ऑर्बिट की वो आपकी 200 से 2000 किलोमीटर के बीच में है, जिसमें क्या होता है जो फ्यूल एफिशिएंसी है किसी भी रॉकेट की जो सैटेलाइट को ले जाता है अंतरिक्ष में, वो एक तो कम होती है। क्यों? क्योंकि यदि हम जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में यदि सैटेलाइट को लॉन्च करते हैं तो वहाँ की जो ऊंचाई है वो लगभग आपको छत्तीस हज़ार किलोमीटर है, तो आपका इतना जो बजट है तो वो तो वहाँ मैक्सिमम बच जाएगा, ठीक है। ये सबसे बड़ा रीज़न है। और दूसरा यदि हम रीज़न की बात करें जो कि मेन रीज़न है, लो अर्थ ऑर्बिट में यदि सैटेलाइट को हम इस्टेब्लिश करते हैं तो उसमें क्या होगा कि आपका जो सैटेलाइट है वो कम्युनिकेशन बेहतर कर पाएगा धरती पर और फास्ट होगा, जिससे हम क्या कर सकते हैं, जो डेटा जो ट्रांसमिशन है वो बहुत ही तेज़ी होगा के बजाय जियो अर्थ ऑर्बिट के। तो इस कंडीशन में क्या होता है जो जिसका यूज़ यदि कोई कंपनी सैटेलाइट को इस्टेब्लिश करती है लो अर्थ ऑर्बिट में, उसका यूज़ हम कई तरीके से कर सकते हैं। मिलिट्री पर्पज़ से भी हो सकता है, सिविलियन पर्पज़ से भी हो सकता है और कमर्शियली भी हो सकता है। ज़्यादातर जो कंपनियां हैं वो कमर्शियल बेस पे सैटेलाइट को इस्टेब्लिश कर रही है, लेकिन जो मुख्य कंपनियां हैं वो कहाँ की हैं, चाहे आप अमेजोन देख लीजिए, स्पेस एक्स देख लीजिए, गूगल देख लीजिए, वन वेब देख लीजिए, ये सभी कंपनियां हैं यूएसए की। तो ऐसे में चाइना को इनसिक्योरिटी फील हुई कि भाई ऐसा नहीं हो सकता है कि हो सकता है फ्यूचर का में जो दबदबा हो वो यूएसए का हो, वहाँ की जो कंपनियाँ हैं वो यूएसए की गवर्नमेंट की बात माने और फिर चाइना की मतलब यूएसए की monopoly हो जाए space में। तो इसलिए इस चीज़ को काउंटर करते हुए चाइना ने क्या कहा कि हम भी एक इस तरह का जो प्रोजेक्ट है वो लॉन्च करेंगे। लेकिन यदि हम बात करें क्या सिर्फ चाइना ही इस तरह की बात कर रहा है? जी नहीं, चाइना के साथ साथ आपका यूरोपियन यूनियन भी है इस लिस्ट में। वो भी चाहता है कि हम लगभग सात से आठ हज़ार सैटेलाइट अंतरिक्ष में लॉन्च करें जो हमारी ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी को और भी बेहतर बनाए। लेकिन इन सब का जो मोटिव है वो ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी है, लेकिन हो सकता है फ्यूचर में जाके ये सिविलियन यूज़ भी करे और मिलिट्री यूज़ करे बेसिकली, क्योंकि इसमें जो होता है वो अर्थ का जो ऑब्जर्वेशन होता है लो अर्थ ऑर्बिट, यदि हम लो अर्थ ऑर्बिट में कोई सैटेलाइट को इस्टेब्लिश करते हैं तो किसी भी कंट्री की स्पाइंग हम इजीली कर सकते हैं। इस क्योंकि इसका जो आ, मतलब कोई यदि ज़मीन पे खड़ा है कोई व्यक्ति तो उसको इजीली लो अर्थ ऑर्बिट से सैटेलाइट के माध्यम से आसानी से देखा जा सकता है। अब यहाँ एक और एस्पेक्ट मैं आपको बताता हूँ जो मेजर है, जो कंसर्निंग है India और थर्ड वर्ल्ड कंट्री के लिए। Because जिस तरह इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन आया था वेस्टर्न कंट्रीज़ में, तो उस समय India में तो राजा महाराजाओं का ज़माना चल रहा था, ठीक है। तो ऐसे में India तो उस चीज़ का भागीदारी नहीं है। जो आज पॉल्यूशन है वो किसकी वजह से है? वो वेस्टर्न कंट्रीज़ की वजह से है, क्योंकि उन्होंने जिस टाइम पे लगा बहुत सारे उन्होंने पेड़ काटे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की वजह से, इतना पॉल्यूशन किया, इतना पॉल्यूशन किया जिसका परिणाम हमें आज भुगतना पड़ रहा है। फ्यूचर में हो सकता है आज जो डेवलप्ड कंट्रियाँ हैं या इकोनॉमी रिच कंट्री जो आज हैं वो अंतरिक्ष में भी जो डेवरीज इकट्ठा हो रही हैं उसका रीज़न बनेंगी फ्यूचर में। क्यों? क्योंकि अभी आपका एक डेटा के अनुसार लगभग बीस हज़ार प्लस में सैटेलाइट अंतरिक्ष में घूम रहे हैं, कुछ वर्किंग है कुछ नॉन वर्किंग है। जब हर एक कंपनी आपकी जो अमेजन कंपनी है वो आपके लगभग तीन हज़ार सैटेलाइट लॉन्च करेगा, स्पेस एक्स आपके बारह हज़ार सैटेलाइट लॉन्च करेगा, और भी प्लान है उसके लॉन्च करने के, गूगल के एक हज़ार हैं, वन वेब भी करेगा छः सात हज़ार लॉन्च। तो इस तरह कई जो प्राइवेट प्लेयर हैं वो आपके लगातार सैटेलाइट लॉन्च करेंगे। ये तो पीरियड ऑफ द ईयर अभी शुरुआत है इस चीज़ की, लेकिन आप जब दो हज़ार पचास दो तीन हज़ार तक इस चीज़ों को आप देखोगे तो आपको जो इस, जो spacedebris है वो एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करने वाला है। क्योंकि हम यदि हमारा कोई यदि हमारा कोई स्पेसक्राफ्ट या फिर हमारा कोई वर्किंग सैटेलाइट जो ज़रूरी है स्टडी के लिए, space स्टडी के लिए, वो यदि इन चीज़ों से टकरा गया तो उसको हम कैसे निपट पाएंगे।
तो ये कंसर्निंग होगा India और थर्ड वर्ल्ड कंट्री के लिए कि एक प्रॉपर मैकेनिज्म बनाया जाए और कौन कितनी कंट्री या कौन कितने प्राइवेट जो इंडिविजुअल हैं वो कितने सैटेलाइट लॉन्च कर सके। इस चीज़ को लेके एक पूरा प्रॉपर मैकेनिज्म होना चाहिए।